खातेगांव मंडी एक ग्रेड की मंडी होने के साथ ही प्रदेश की हाईटेक मंडियों में शुमार है। किसानों को सारी सुविधा देने के लिए यहाँ का स्टाफ 24 घंटे तैयार है। यह कहना है मंडी सचिव रघुनाथ सिंह लाहिया का। उन्होंने कहा, किसानों को किसी भी प्रकार की परेशानी न हो, इस बात का हम बखूबी ध्यान रखते हैं। वर्तमान में मध्य प्रदेश की 24 मंडी हाईटेक हुई हैं, जिनमें खातेगांव की मंडी प्रथम स्थान पर है। किसानों के लिए हाईटेक मंडी में स्मार्ट टीवी लगाए गए हैं, जो 24 घंटे चालू रहेंगे। इससे किसान प्रदेश की सारी मंडियों के भाव जान सकेंगे। मंडी सचिव रघुनाथ सिंह लाहिया ने बताया, हमने दो नंबर जिसे आवक गेट कहा जाता है, उसका रंग रोगन का काम करवाया है। तीसरा टोकन व्यवस्था लागू कर रहे हैं। जैसे ही किसान मंडी में प्रवेश करेगा, उसे टोकन दे दिया जाएगा, जो अपने निर्धारित स्थान टीन शेड में पहुंचकर अपना ट्रैक्टर ट्रॉली लगा देगा, जिससे किसी भी प्रकार की असुविधा नहीं होगी।
ये ऑलरेडी हमारे यहाँ सारी सुविधाएँ किसानों को देने के लिए हमारा स्टाफ चौबीस घंटे तैयार है। किसान को किसी प्रकार की मंडी प्रांगण में आने के बाद कोई शिकायत नहीं आना चाहिए, ना ही किसान को किसी प्रकार की तकलीफ होना चाहिए, हमारा ध्येय है। अभी वर्तमान में madhyapradesh में बयालीस मंडी हाईटेक मंडी हुई है, जिसमें खातेगांव भी प्रथम पर है। इसके अंतर्गत अभी दो नए हमने काम शुरू किए हैं। एक तो स्मार्ट टीवी लगाई है, जो दीवार बाहर लगी है दिवाली पे, दीवार पर, जो चौबीस घंटे चालू रहेगी। इससे ये होगा किसान प्रदेश की सारी मंडियों के, किस मंडी में कितनी आवक है, कौन सी जिन्स किस भाव बिक रही है, वो एनी टाइम कभी भी देख सकता है। दूसरा, हमने अभी दो नंबर गेट कई वर्षों से बंद पड़ा हुआ था, जिसको आवक गेट कहा जाता है, उसको हमने अभी नया रंग रोशन करा करके विधिवत नए सिरे से चालू करा रहे हैं। बहुत शीघ्र ही नवरात्रि शुरू होगी, दो नंबर गेट चालू कर देंगे। तीसरा, हमने अभी नए टोकन व्यवस्था और शुरू कर रहे हैं, जिससे किसान आड़ती जो ट्रैक्टर लगाते थे ना, किसानों को सुविधा होती थी भले आदमियों को, वो हम टोकन व्यवस्था कर, लागू कर रहे हैं। किसान जैसे गेट प्रवेश करेगा उसको टोकन दे दिया जाएगा और अपने निर्धारित स्थान पर ट्रेलर सीट में लगाएगा।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।